दोस्तों हेलो नमस्ते सलाम वालेकुम, मैं हूं यहाँ का होस्ट और आपका दोस्त RAJIV PANDEY। स्वागत करता हूं आपके फेवरेट चैनल EduMantra में। और जैसे कि आप जान रहे हो भैया, देख के समझ गए होंगे कि हाँ भैया आज हम लोग आ रहे हैं नाइन्थ बवाल, है ना। ये this is our series, extra question की सीरीज है PANDEYJI 9th BAWAAL। तो भैया वही करने आए हैं, पांच क्वेश्चंस करेंगे आज ट्रायंगल्स के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस। सो भैया स्टार्ट करने से पहले बुला लें हम अपने दोस्त, अपने भाई जिगरी यार। आहा हा।
<laughs> सो वेलकम गाइस, यहाँ पे बवाल मचाने आ गए हैं RAJIV SIR।
और भैया ये कंटिन्यूस सीरीज चलने वाली है ना, मतलब एंडिंग तक, जब तक नाइन्थ खत्म ना हो जाए तो।
यस यस, और जब तक आप टेंथ में पहुंच ना जाए तब तक चलती रहेगी।
हाँ, तो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करना ना भूलें, because this is most important.
<laughs>
और ये आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करेगा, बढ़ाएगा, मुझे लगता है कि दिमाग का वार्म अप करवा देगा आपके।
क्लियर कर। यस, जिस तरीके से यहाँ पे RAJIV SIR एकदम वार्मड अप हो, होके आ चुके हैं, तो आपका भी जोर यहाँ पे काफी अच्छा वार्म अप हो जाएगा। ट्रायंगल चैप्टर का काफी अच्छे खासे क्वेश्चन यहाँ पे सर लाए हैं।
बहुत सारे, मतलब ये पांच क्वेश्चन है, और ऐसा नहीं है कि बंद होने वाला है ना, मतलब चैप्टर वाइज चलने वाले ऐसा नहीं है, तो ये चैप्टर वाइज चलते रहेगी, प्लस एक्स्ट्रा क्वेश्चंस ऐसे वापस से ट्रायंगल्स के आ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये एक ही टाइप के, एक ही इसमें आ जाए।
हम्म। यस,
ओके, सो आते रहेंगे, आप लोग देखते रहिए और कमेंट सेक्शन में बता रही, बताते रहिए कि कैसा लग रहा है।
कौन से और कौन से चैप्टर के चाहिए वो भी बताते रहिए।
हाँ वो भी, वो ज़रूरी है।
यस।
तो स्टार्ट करने से पहले एक थोड़ा मूड बना लें, नहीं तो मैंने एक्चुअली पेपर पढ़ा था एक, तो उसमें ऐसा था, तो मैं सोचा कि बच्चे लोग के साथ ये डिस्कस कर लूँ कि एक बच्चा रहता है, एक टीचर रहता है, बच्चे से पूछता है कि वन से टेन तक नंबर काउंट करके बताओ बच्चे से।
अच्छा, ओ सही है ना। अच्छा। अच्छा।
तो बच्चा बोलता है one two three four five seven eight nine ten.
अच्छा।
तो ये बोलते वक्त बच्चा सिक्स भूल जाता है, तो टीचर बोलती है सिक्स कहाँ गया?
हम्म।
तो बच्चा रिप्लाई करता है कि madam six died in accident.
अच्छा। Okay.
तो सिक्स डाइड इन एक्सीडेंट मतलब खत्म हो गया ना सिक्स।
हाँ, सिक्स तो खत्म हो गया।
तो वो इंग्लिश जो फ्रेज है ना, मतलब इंग्लिश जो आ, अपना स्टेटमेंट बनता है वो अर्थ का अनर्थ बना सकता है जब हम हिंदी में बोले तो, है ना।
अच्छा।
तो मुझे लगा अच्छा है तो मैंने शेयर कर दी।
ओके।
चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम। First question on your screen is, अब क्वेश्चन देख लें पहले। तो पहले क्वेश्चन देखते हैं। In triangle, this is a triangle actually. तो in triangle ABC, if AB is equals to AC and angle B is equal to 70, angle B is 70, then you have to find out angle A. Let us see, diagram draw कर लेते हैं। So this is our triangle in which this is our triangle A B C in which AB is equals to AC. AB किससे इक्वल है? AC से। Let us write down the given. जब भी ज्योमेट्री लिखते हो तो पहले सिस्टमैटिक वे में पहले क्या लिखने वाले हैं, गिवन लिखने वाले हैं। तो गिवन में क्या क्या है, In triangle ABC, so in triangle ABC this two sides are equal, AB equals to AC, so लिख दिया AB is equals to AC। ये लिखने के बाद में और क्या दिया हुआ है, angle B is equals to 70 degrees, है ना। तो चलो ये एंगल B 70 लिख देता हूं, 70 degrees. You have to find out angle A, to find लिख देता हूं, टू फाइंड सिस्टमैटिक वे में। तो पहले क्या लिखेंगे, given, then you have to try down to find, find is angle A, you have to find out angle A निकालना है। अगर एंगल ए निकालना है तो दो एंगल्स मिलेगा तो थर्ड एंगल मिल जाएगा। तो हमको दिख रहा है इधर, यहाँ पे क्या दिख रहा है, देखो देख, देखने से पता चल जाता है। गिव, आप देखो सोल्यूशन में मैं कैसे लिखता हूं, जब भी, भी सोल्यूशन लिखूंगा तो ये ज्योमेट्री ऐसा चीज है ना, जब तक आप लोग एनालाइज ना करो फिगर को, फिगर को देखो नहीं अच्छे से, तब तक आपको उसको समझेगा नहीं क्या करना। अब यहाँ पे दिख रहा है in triangle ABC, ABC triangle में दो साइड्स इक्वल हैं, that is AB is equals to AC. If AB is equals to AC तो उसका ऑपोजिट एंगल्स भी क्या होते हैं, इक्वल। तो ये एंगल इससे इक्वल है 70 है, तो ये भी कितना होना चाहिए, 70। अब दो एंगल मिल गए तो थर्ड एंगल मिलने वाला है। Angle sum property of triangle से ट्रायंगल का तीनों एंगल का एडिशन इज 180, ऑलवेज 180। तो दो एंगल मालूम है तो थर्ड एंगल मिलने वाला है। तो चलो लिख लेते हैं। ये फर्स्ट पॉइंट में क्या लिखेंगे हम लोग, in triangle ABC, AB is equals to AC, तो लिख लेता हूं मैं AB is equals to AC, reason is given, तो गिवन लिखो। ओके, रीजन हर एक स्टेप में लिखना इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो लिख दिया गिवन। उसके बाद में सेकंड पॉइंट में अगर AB is equals to AC, if two sides are equal then the angle opposite to them are also equal, that's why angle B will be equals to angle C. Angle B is equals to angle C. This is by isosceles triangle theorem. अब हमको मालूम है एंगल B कितना है 70, तो एंगल C भी कितना होगा 70, तो directly angle B equals to angle C equals to 70 each. अब देखो थर्ड पॉइंट में दोनों कितना मिल गया 70 70। अब दो एंगल पता चल गया तो थर्ड एंगल मिलेगा भाई angle sum property of triangle. So in triangle ABC angle A plus angle B plus angle C, angle A plus angle B plus angle C is equals to 180. This is by angle sum property of triangle. ये क्या स्टेटमेंट बोलता है कि sum of measure of angles of triangle is कितना है 180, तो इसलिए तीनों एंगल का एडिशन 180। अब हमको मालूम है एंगल ए निकालना है तो ऐसे लिख दिया एंगल बी कितना है 70, angle C is also 70, तो, तो लिख दिया बी के जगह पे 70, सी के जगह पे भी 70 इक्वल्स टू 180। अब देखो एंगल ए जो है so that is equals to 180 plus 70, 70 is 140, 140 उधर क्या इक्वल टू क्रॉस कर रहा है तो minus 140, and so it is equals to 180 minus 140 is what 40। तो एंगल ए कितना मिल गया 40, एंड हेंस वही तो निकालना था। तो सिस्टमैटिक वे में जब भी, यस श्रेयस कोटे वेरी नाइस, सो, आपको कैसे ढूंढना है वो समझ में आ गया होगा। तो पहले एक फिगर को एनालाइज करो और स्टेप वाइज लिखो, और हर एक स्टेप में जो भी लिखते हो तो reason is most important in geometry. Okay, जो बता रहा हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन कैसा है हमारे पास, in the figure angle x equal to 72, angle x कितना है 72, उसके बाद में x z y, x z y is what, this is 46। फिर Y O and Z O are the bisectors of angle X Y Z, X Y Z का बाइसेक्टर है वाई जेड, वाई बाइसेक्टर है तो इसका मतलब आपको समझ में आ जाना चाहिए। बाइसेक्टर का मतलब क्या होता है कि वो दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो अगर वाई ओ बाइसेक्टर है तो ये एंगल ये एंगल से इक्वल होगा, तो एक्स एक्स नाम डाल दिया मैंने। वैसे ही Z O is a bisector of angle X Z Y, तो वो ये क्या करेगा, वाई जेड ओ बाइसेक्ट करेगा एक्स जेड वाई को, मतलब दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा, तो ये वाई तो ये भी वाई। अब देखिए उसके बाद में फाइंड, उसके बाद में find O Y Z, O Y Z मतलब हमको ओ वाई जेड अगर निकालना है, मैं लिख दूं यहां पे एंगल, अगर एंगल ओ वाई जेड अगर निकालना है तो O Y Z is angle X directly, मतलब एक्स मिलेगा तो काम हो जाएगा। This is you have to find out. And उसके बाद में Y O Z, Y O Z मतलब ये एंगल निकालना है। अगर एंगल ओ निकालना है, वाई ओ जेड का मतलब एंगल वाई ओ जेड ये निकालना है। अगर ये निकालना है तो एक्स और वाई मिलेगा, तो ये ट्रायंगल दिख रहा है, ये x plus Y plus O is 180 है ना, तो वाई तो मिल जाएगा 46 का हाफ, एक्स मिलेगा तो ये भी मिलने वाला है। तो आप लोग को देखो फिगर को समझ के एनालाइज करना इज मोस्ट इंपॉर्टेंट कि कैसे कर सके। चलो देखते हैं, गिवन लिख लो पहले, गिवन लिख लेते हैं। गिवन क्या क्या है, given is angle x is 72, angle x is equals to 72, figure में दे चुका है, वेरी नाइस फिगर, तो मैं कुछ अलग से बनाऊंगा नहीं, तो x is 72। उसके बाद में x z y, x z, x z y, angle x z y is equals to 46। उसके बाद में क्या क्या है, Y O is a bisector, so Y O is bisector of angle X Y Z, X Y Z. Similarly, Z O is a bisector, Z O is bisector of angle, Z O is a bisector of, of Z, X Z Y, so X, Z and Y. अब इतना लिखने के बाद में टू फाइंड क्या करना है वो देख लेते हैं। You have to find out angle O Y Z, O Y Z, angle O Y Z and angle Y O Z. तो Y O Z you have to find out. अब देखो ये गिवन मतलब सिस्टमैटिक वे में लिख रहा हूं कि कैसे लिख रहा हूं वो बता रहा हूं आपको, तो वो कैसे लिखना है एग्जाम में वो भी बताते जा रहा हूं आपको, तो वो बराबर से दिमाग में रखना आपको। सोल्यूशन देखो कैसे करते हैं। फर्स्ट पॉइंट में ये लिखेंगे वाई ओ बाइसेक्टर था तो x पहले ये लिख लेते हैं, पहले y निकाल ही लेते हैं बेटर, तो लास्ट में हम लोग y निकाल देंगे अलग से, ओके, x निकाल देंगे अलग से। ये दो, ये अगर मैं आपको अलग से बना के दिखा दूं <clears throat> इधर पे, तो ये है हमारा 72, ये है 46, this is x, this is z and this is y। तो दो एंगल पता है तो थर्ड एंगल मिलने वाला है भाई, angle sum property of triangle, तो निकाल लेते हैं। That is angle x plus angle, angle x plus x y z, x y z plus angle x z y, x z y is equals to 180, angle sum property of triangle. अब, अब पूछोगे सर इसको x क्यों लिखा और इसको तीन इसमें क्यों लिखा? बेटा x बोलूंगा तो अकेले ही एंगल इधर, बट अगर y बोल दूंगा तो यहां पे दो एंगल दिखाई दे रहा है, that is x y o and y o z, तो ये नहीं हो पा रहा, आइडेंटिफाई नहीं हो पाएगा, इसलिए इसको जो लिख रहे हो वो एकदम बराबर से लिखो, एक्स वाई जेड लिखना पड़ेगा ताकि ये एंगल मिले, है ना, एक्स वाई जेड, इसलिए मैंने एक्स वाई जेड लिखा और वैसे ही वाई जेड को भी एक्स जेड वाई लिखा ताकि ये एंगल आइडेंटिफाई हो जाए, नहीं तो खाली जेड लिख दूंगा तो दो एंगल है, ये वाला भी है ये वाला भी है, तो कुछ पता नहीं चलेगा ना, इसलिए हम लोग को बराबर से लिख लेना है। ओके चलिए ठीक है, अब मैं इसको रब कर देता हूं। <clears throat> चलिए, this is by angle sum property of triangle, okay, that is sum of measure of angles of triangle is 180। अब क्या है, angle x is 72 plus x y z, x y z तो निकालना था तो उसको ऐसे रख देते हैं, x y z plus x z y, x z y is what 46, तो लिख दो 46 इक्वल्स टू 180। अब बताना मुझे कितना आ रहा है आंसर एक्स वाई जेड का, is equals to 180 plus 72 उधर गया तो माइनस 72 प्लस 46 उधर गया तो माइनस 46। अगर मैं देखूं तो 180 माइनस 72 इज 102, 108, तो 108 माइनस 46, तो लिख दूं इधर से 108 minus 46, so it is going to be 2 and this is 6, 62, is it correct? 62 बचेगा, तो this is x y z is 62, okay okay. अब आगे देखते हैं सेकंड पॉइंट में, बताते रहना मुझे, सेकंड पॉइंट में देखते हैं। अब ये मिलने के बाद में, ये 62 मिलने के बाद में दिस टोटल इज व्हाट 62। अब हमको मालूम है अगर वाई जेड निकालना है तो एक्स और एक्स निकालना है, तो पहले एक्स एक्स लिख देते हैं, that is X Y O, angle X Y O is equals to angle O Y Z, O Y Z, let this equals to X, because Y O is a bisector, Y O is bisector of angle X Y Z, X Y Z. अब ये समझा है, ओके, तो देयरफॉर अब देखो जरा, आप जरा ध्यान से देखना क्या लिख रहा हूं मैं इसके बाद में। And it is equals to half of angle, ये जो रहेगा this is half of X Y Z, तो half of angle X Y Z, reason वही है, Y O is a bisector. तो हाफ ऑफ एक्स वाई जेड कितना मिला, X Y Z is what 62, तो half of 62, half of 62 is 31। अब हमको मिल गया ये वाला वैल्यू, वही चाहिए था ना हमको, वाई ओ वाई जेड। सो लिख लो therefore angle O Y Z is equals to what, X and that is equals to 31। ये मिल चुका हमको वैल्यू जो हमको फर्स्ट वाला चाहिए था। तो हर एक चीज को एनालाइज करना, तो दिस इज व्हाट 31। अब ये 31 मिलने के बाद में वाई भी निकाल लेते हैं हम लोग थर्ड पॉइंट में। थर्ड पॉइंट में एंगल ओ जेड वाई वही चाहिए था, अभी मैं दूसरा नहीं निकालूंगा डायरेक्टली, ओके, नहीं तो लिख लो क्या फर्क पड़ता है। X Z O angle X Z O is equals to angle X Z O is equals to O Z Y, O Z Y, let it, let this equals to Y, X Z O equal to O Z Y, let this equals to Y, Y because दोनों इक्वल क्यों है, because Z O is a bisector, Z O is bisector of angle X Z Y. तो वो रीजन लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। And again this is half of, it is half of, ये क्या है एक्स जेड वाई का half, angle X Z Y. So half of X Z Y means half of 46, half of 46 is what, it is 23। Okay, अब ये मिल रहा तो ये हमको ये तो नहीं निकालने का था, वो क्यों निकाला, ताकि थर्ड एंगल मिल जाए, है ना, जो निकालना है हमको। अब मैं इधर का रब कर लेता हूँ थोड़ा सा ताकि मैं और लिख सकूं। तो ये फर्स्ट वाला पॉइंट जो है वो मैं रब कर देता हूँ। देखो जरा लिखना कैसा है, that is most important in geometry, okay, तो वो ध्यान में रखना। अब देखिएगा ये कौन सा पॉइंट था, ये थर्ड, अब फोर्थ पॉइंट में सोल्यूशन किया, फोर्थ पॉइंट। अब जरा ध्यान से देखना, अब हमको ये क्यों निकाला, ये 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 वैल्यू निकाला क्यों, बिकॉज हमको ये निकालना है। तो इधर ट्रायंगल दिख रहा था, दो एंगल मिलेगा तो थर्ड एंगल मिल जाएगा। सो इसका वैल्यू कितना मिला, दिस इज 23, ओके, वाई मिल गया। अब मैं ऐसा अलग से बना दूं ओ वाई जेड, तो ये एंगल एक्स है दैट इज 31, ये एंगल वाई है एंड दैट इज 23, ये हमको निकालना है। तो दो एंगल मिल गया तो थर्ड एंगल मिल जाएगा। Now in triangle O Y Z, angle O directly लिख देता हूं, angle O plus 31 plus 31 plus this is 23 and it is equals to what, 180। Angle sum property of triangle, वो लिखना तुम लोग, angle sum property of triangle, reasons लिखना is most important. So angle O, therefore angle O is equals to 180। ये टोटल कितना हो जाएगा, देखो 4 एंड 54, वो उधर कहता हूं माइनस 54 टेन में से फोर गया तो सिक्स एंड इधर बचा सेवन, सेवन से फाइव गया तो two and it is one. तो this is angle O, so that is angle O का मतलब क्या हो गया, Y O Z, Y O Z is what, 126। So, so simple it is.
हम्म,
तो ये क्वेश्चन कैसा लगा?
बेहतरीन था सर। तो सर मैं तो चाहता हूँ आप एक और जोक, इस बात पे एक और जोक हो जाए।
हाँ तो जबरदस्त जो- एक मैं एक्चुअली जबरदस्त जोक मेरे को याद आ गया।
अच्छा याद आ गया, क्या बात है।
हाँ याद आ गया।
चलिए एकदम सर ऑन स्पॉट जोक कैसे याद करते हो समझ में नहीं आता।
सो <laughs>
<laughs> हाँ
तो बच्चा पूछता है सर व्हाट इज नाउन?
हाँ, what is now, okay.
sir अच्छा टीचर पूछता है, टीचर पूछता है बच्चे से व्हाट इज नाउन, तो बच्चा बोलता है सर अर्ज किया है,
अच्छा टीचर पूछता है, ओके। अच्छा तो मतलब बच्चा काफी शायराना।
शायराना अंदाज वाला है।
अच्छा अच्छा,
तो बच्चा बोलता है सर अर्ज किया है,
हम्म,
कुत्ता होता है अपने गली में किंग,
किंग होता है, ओके
कुत्ता होता है अपने गली में king, noun is a name of any person, place और थिंग।
ओके सर मैं जा रहा हूँ।
<laughs>
वाह वाह, बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। तो सर फिर बढ़े आगे, इसी बात पे आगे बढ़ते हैं क्योंकि सर के जोक अभी थोड़े से।
यस डेफिनेटली, ये लेम होते जा रहे हैं। <laughs> चलो ठीक है। Yes again this one is, uh, थोड़ा सा, मैं ये जो भी क्वेश्चंस लाया हूँ ये सब एग्जाम में आया, यस वेरी गुड, एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है तो, uh, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो अभी सॉल्व करके, uh, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ये बढ़ते हैं। Now it is given that AB is parallel to the CD, तो गिवन लिख ले पहले। सो गिवन डेटा लिखना बहुत जरूरी है पहले। So AB is parallel to CD, तो लिख देता हूँ AB parallel to CD। ये होने के बाद में line L is a transversal, L transversal है, दो पैरेलल लाइंस को इंटरसेक्ट कर रहा है यहाँ पे। Find the value of x and y, you have to find, to find x and y, यहाँ पे x और y हमको ढूंढना है। तो सोल्यूशन देखते हैं फर्स्ट पॉइंट में क्या आएगा। अब देखो पहले बस जैसे कि बताया मैंने, पहले फिगर को एनालाइज करो क्या है। Okay very good Shreyas, figure को एनालाइज करो। अब यहाँ पे क्या दिख रहा है हमको, हमको मालूम है ये 60 है तो ये वाला एंगल 60 मिल जाएगा, है ना, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। तो दिमाग में सब रखना है, वर्टिकली कॉमन एंगल क्या क्या दिख रहा है, हर एक चीज आपको दिमाग में रखना है। तो ये वर्टिकली ऑपोजिट, ओके। तो ज्योमेट्री में यही मैंने बताया हमेशा कि प्रॉपर्टी आपके दिमाग में चलनी चाहिए, तभी हम लोग एनालाइज कर पाएंगे। ये 60 तो ये भी 60, ऑब्वियसली ये 60 है तो ये अगर लाइंस आर पैरेलल तो देखो Z फॉर्म कर रहा है ये, है ना, ये दोनों एंगल्स, तो ये दोनों एंगल्स इक्वल होंगे, तो ये 60 तो Y मिल जाएगा। Y मिलने के बाद में हमको पता है अगर ये X निकालना है तो इधर ये ट्रायंगल दिख रहा है, ये ट्रायंगल में ये एंगल मिलेगा तो दो एंगल मिल जाएंगे, दो एंगल मिलेगा तो थर्ड एंगल मिल जाएगा, angle sum property of triangles. तो ऑब्वियसली ये तो मिल रहा है यहाँ पे, देखो इसको मैं डाल देता हूँ नाम Y Z, okay, तो ज्यादा सिंपल हो जाएगा। चलो करते हैं अभी। So angle this A E O, A E C, A E इसका नाम नहीं डाला है, A E, this is F, let it be, this is, this point is F. चलो, so A E F, angle A E F is equals to A E F is equals to what? 60 vertically opposite angles. अब ये होने के बाद में हमको पता चल गया A B is parallel to C D, A B is parallel to C D, this is given, ये यहाँ पे गिवन है। If AB is parallel to CD, then alternate angles are equal. It means that angle AEF is equals to EFD. So angle EFD is equals to EFD means this angle is equals to AEF, angle AEF. These are what? Alternate angles are equal. तो फुल फॉर्म में लिखना, if lines are parallel, alternate angles are equal, simple. उसके बाद में A E F D, E F D देखो, E F D, this angle is what? 25 plus y. So लिख दो this is 25 plus y is equals to AEF. अगर AEF देखो तो कितना? 60. So लिख दो 60, बस simple. So y will be equal to 60 plus 25 उधर गया तो कितना हो जाएगा? कांस्टेंट कांस्टेंट के पास, so minus 25. So it's 10 minus 5 is 5. This is 5, 5 minus 2 is what? 3. 35, is it correct? So y का वैल्यू हमको मिल चुका, y का वैल्यू मिल चुका, यस सही है। अब हम लोग पहले हमको अगर ये x की वैल्यू निकालनी है, ये ट्रायंगल दिख रहा है, है ना, ये ट्रायंगल दिख रहा है ई एफ, और इधर नाम डाल देता हूं एच। चलो, तो ई एफ एच, ये ट्रायंगल में ई एफ एच वाले ग्रीन कर देता हूं मैं इसको। चलो कलर चेंज करके बता दूं, थोड़ा सा ब्लू कर देता हूं या फिर ग्रीन इज बेटर। तो ये ट्रायंगल देखो, है ना, ये ट्रायंगल में अगर x निकालना है हमको तो ये दो एंगल मिलना चाहिए, 25 है, z निकालेगा काम हो जाएगा। तो चलो z निकाल लेते हैं, काम खत्म करते हैं इसका, काम तमाम। सो z निकालने के लिए देखो सेकंड पॉइंट में क्या करता हूं, this 60 plus z plus 40, 60 plus z plus 40, this is equals to straight line angle, straight line angle form हो गया, तो लिखेंगे 180 स्ट्रेट लाइन एंगल्स। ओके, अब ये होने के बाद में तो z will be equals to 180, ये टोटल मिला के 100, 100 उधर के तो minus 100, 180 minus 100 is what 80, तो z मिल गया 80, है ना। अब दो एंगल तो मिल गए, दिस इज 80, तो दो एंगल मिल गए तो थर्ड एंगल मिलना ही है। सो थर्ड पॉइंट में in triangle E F H, E F H, this is 80, Z plus 25 plus x, Z plus 25 plus x equals to what? 180. Angle sum property of triangle, so reasons are most important, बराबर से ध्यान में रखो। Z का वैल्यू मिला हुआ है 80, 80 plus 25 plus x equals to 180, 80 का आंसर लिखा फ्रॉम टू, ओके। अब देखो, so x will be equals to, therefore value of x will be equals to 180, ये टोटल मिला के 105 उधर गया तो minus 105 and it is going to be 75. So x का value is what? 75. Is it correct? Is it correct? Z का वैल्यू इज, x का वैल्यू इज 75. आगे बढ़ता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कैसा है वो देख लेते हैं। अब ये, ये जो क्वेश्चन है बहुत ज्यादा एनालाइजिंग पावर की जरूरत है, इसमें मिड पॉइंट थ्योरम यूज करने वाले हम लोग, तो converse of mid point theorem use करने वाले। तो दैट इज, अब वही बोला मैं कि आपके पास जितना भी प्रॉपर्टीज हैं वो आपके दिमाग में होनी चाहिए। अब ये क्वेश्चन जब मैं प-, बच्चों को देता हूं तो बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज। तो ये एक्चुअली ये क्वेश्चन ऐसा है कि बार बार आप लोग सॉल्व करोगे दो तीन बार तो आप लोग को आ जाएगा, कुछ इतना इशू नहीं है। Let us see. अब देखो, you have to prove that this A F is, to prove लिख दो। अब टू प्रूव करना है इसमें, that is A C is, A C is 3 times of A F. A C जो है ये ए एफ का 3 टाइम्स है। अब this is you have to prove, given लिख दे, given data is most important here. एक ही this A D is a median दिया हुआ है, ए डी इज मीडियन। अगर वो मीडियन है तो डी मिड पॉइंट है तो वो क्या करेगा, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा, तो वो लिख दिया, वो बना दिया। उसके बाद में E is mid point of AD, E is mid point of AD, ये भी गिवन था। सो, अगर ई मिड पॉइंट है तो वो क्या करेगा, एडी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेगा, मतलब AE will be equals to AD. उसके बाद में और क्या दिया है, this B, BF is parallel to GD, that is GD या फिर डीजी। तो DG is parallel to BF, तो लिख दूं that is GD, DG is parallel to DG is parallel to BF. अब देखिएगा कैसे लिखता हूं इसको, कैसे प्रूव करता हूं, दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो एक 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 चीज बराबर से ध्यान से देखिएगा सोल्यूशन प्रूफ में। फर्स्ट प्रूफ लिखा है, टू प्रूव है तो इसलिए प्रूफ लिख दिया। ओके, चलिए फर्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग, ये एकदम एनालाइज अच्छे से करना भी। अब देखो मुझे अगर A F equal to F G proof करना है तो ये मैं ट्रायंगल लेता हूं, दैट इज ये ट्रायंगल देखो, देख लो जरा ध्यान से, ये ट्रायंगल, ओके, उसमें ई मिड पॉइंट है, अलग से बना दूं आपके लिए, This is D, this is G and this is A. इसमें क्या है, ऐसा दिया हुआ है, this is our E and this is F. E mid point दिया हुआ है, है ना। And we know that if BF is parallel to DG, then EF is also parallel to DG. तो ये इससे पैरेलल है। So this is a line EF which starts from the midpoint of the one side, parallel to second side, then it bisect the third side. अब देखो, this is converse of midpoint theorem, तो लिख लेते हैं, लिख लेता हूं in triangle ADG, ADG, E is midpoint of AD, E is midpoint of AD. अगर E midpoint है, this is given, अगर E midpoint है AD का और EF is parallel to DG, EF is parallel to DG, this is what, अब ये क्यों है, because BF is parallel to DG, since, since BF is parallel to DG. So this is the line segment EF starting from the midpoint of the one side, एक साइड के मिड पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है, ये देखो AD के मिड पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है और वो क्या है, सेकंड साइड को पैरेलल है तो थर्ड साइड को बाइसेक्ट करेगा। That's why this AF is equal to F, FG. Therefore AF is equals to FG. This is by converse of midpoint theorem. ऐसा पढ़ा था, है ना। So therefore F is midpoint of, अगर F AF FG से equal, so F is midpoint of AG. वो लिखे नहीं लिखे कोई फर्क नहीं पड़ता, यहां पे तो हमको जरूरत नहीं था तो उसको छोड़ देते। चलो इतना लिख दिया, AF is equals to FG, this is more than enough. अब देखो मैं सेकंड पॉइंट पे आता हूं, that is black से करता हूं इसको। अब देखो सेकंड पॉइंट, <clears throat> मैं अगर इसमें ले लूं B F C, B F C, अगर मैं डायग्राम अलग से बना दूं आपको तो ऐसा डायग्राम दिखाई देगा। This is B, this is F and this is C, this is D and G, D and this is G. Again अगर मैं देखूं AD अगर मिड पॉइंट मीडियन है, so D is the mid point. अगर D mid point है तो मतलब BD is equal to DC, so BD equal to DC. Okay, अब ये कैसा दिख रहा है, DG is parallel to BF, ये दिया था। अगेन ये ट्रायंगल में मैं देखूं तो क्या हो रहा है, DG जो है वो BC के मिड पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है और second side that is BF को पैरेलल है DG, तो वो क्या करेगा, DG third side को जाके डिवाइड करेगा, बाइसेक्ट करेगा into two equal parts, so that is FG is equals to GC. Okay, तो चलो लिख ले, in triangle BFC, that is BCF, BCF, BCF में क्या दिया है, D is mid point of BC, D is mid point of BC, of BC. Why ये D mid point क्यों है BC का, D BC का मिड पॉइंट क्यों है, because AD is the median दिया है ना, AD is the median. Since लिख दो, since AD is median, Okay, अब D is the mid point of BC because AD is median. अब देखो उसके बाद में DG is parallel to BF, DG is parallel to BF, this is also given. So this is a line segment DG starting from the midpoint of the one side, एक साइड BC के मिडपॉइंट से स्टार्ट हो रहा है, सेकंड साइड को पैरेलल है तो वो थर्ड साइड को बाइसेक्ट करेगा, मतलब FC को बाइसेक्ट करेगा into two equal parts. So FG is equal to GC, therefore FG is equals to GC. This is by converse of midpoint theorem. पढ़ा था हमने। So line segment starting from the midpoint of the one side parallel to second side, then it bisect the third side. ऐसा पढ़ा था converse of midpoint theorem. So यहां पे दिख रहा था हमको DG is a line segment starting from the midpoint of the one side, एक साइड के मिडपॉइंट से स्टार्ट हो रहा है, सेकंड साइड को पैरेलल है तो वो थर्ड साइड को बाइसेक्ट करेगा। सो FC को बाइसेक्ट किया उसने, that is FG is equal to GC. इतना होने के बाद में अब थर्ड पॉइंट देखिएगा, बहुत सिंपल है, अब प्रूफ होने वाला है हमारा थर्ड पॉइंट में। ओके, थर्ड पॉइंट देखते हैं। अब देखिए इसमें हमको क्या मिला, AF is equal to FG, तो लिख देता हूं AF equal to FG, AF equal to FG and FG is equal to GC, so GC, this is from 1 and 2. Okay, AF equal to FG, FG is equal to GC, तो AF equal to FG equal to GC. इतना मिलने के बाद में AC मैं देखूं, AC निकालना है मुझे, therefore AC will be equals to, colour change करता हूं तो ज्यादा बेटर वे में दिखाई दे, तो AC will be equals to, AC अगर मैं लिखूं so AC will be equals to AF plus FG plus GC, AF plus FG plus GC. Okay, so हमको रिलेशन किसके किसके बीच में चाहिए, AC और AF के बीच में, तो AC लिख देते हैं ऐसे ही, AF भी ऐसे लिख देते हैं, प्लस अब GF FG चाहिए नहीं इसमें प्रूफ में, तो FG is equals to AF, so FG के जगह पे AF plus again GC भी नहीं चाहिए तो GC के जगह पे GC is equals to AF, AF चाहिए तो सब्स्टिट्यूट करो GC के जगह पे भी AF, this is है ना, therefore so AC will be equals to AF plus AF plus AF, GC के जगह पे AF डाला हमने, AF plus AF plus AF is 3 times of AF, and यही तो हमको प्रूव करना था, है ना, बहुत सिंपल है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। This is our last question और, अ, बहुत सिंपल सा है और बहुत छोटा करने वाला हूं इसको मैं। गिवन लिख दूं पहले, चलो गिवन लिख देते हैं, इसमें गिवन पढ़ते हैं और लिखते हैं। In the given figure AD is equals to AE, तो लिख देता हूं AD is equals to AE, AD is equals to AE. BD is equal to EC, BD is equal to EC, so लिख दो BD is equal to EC, BD is equal to EC. उसके बाद में you have to prove that, you have to prove क्या प्रूव करना है? Triangle ABC is isosceles, triangle ABC is isosceles triangle. क्या प्रूव करना है? आइसोसेलेस। आइसोसेलेस का मतलब क्या है? दो साइड्स इक्वल है, ये प्रूव करना है। मतलब अगर AB equal to AC मिला वो वही मिलने वाला है, अगर ये दो साइड इक्वल मिला तो triangle ABC will be isosceles. तो प्रूव कैसे करते हैं वो देखो जरा। फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट ध्यान से देखिएगा। हमको मालूम है AD is equal to AE। जब AD equal to AE है तो उसका ऑपोजिट साइड्स भी कैसे होंगे, ऑपोजिट एंगल्स भी क्या होंगे, equal. So this angle is equal to this angle, है ना। अलग से बना के बताता हूं आपको। This is A, this is D and this is E. तो if AD is equal to AE, AD AE से इक्वल, तो उसका ऑपोजिट एंगल्स भी क्या होगा, X and X. Okay, so वो लिख लेता हूं मैं। AD, AD is equals to AD is equals to AE, this is given. So if this happens, then angle ADE, angle ADE is equals to angle AED, AED. Let this equals to x. दोनों को क्या मान लिया हमने, x. By isosceles triangle theorem, in a triangle if two sides are equal then the angle opposite to them are also equal. That's why ABX, ABX. Third point में जरा ध्यान से देखिएगा। अब ये x है तो एंगल ये वाला कितना होगा, ADB. Angle ADB is equals to, ये x है तो टोटल 180 होता है, 180 माइनस x लिख दूं डायरेक्टली, नहीं तो ऐसे लिख लो तो ज्यादा बेटर होगा। चलो एक और मेथड बताता हूं। ADB plus x plus x is equals to ADB plus x equals to 180, linear pair angles. Okay, वैसे ही फोर्थ पॉइंट में ADB लिया, फिर ये वाला angle AEC, angle AEC plus AEC plus this x equals to what, 180। Again linear pair angle straight line form कर रहा है, दिख रहा है सबको। अब ये दोनों 180 मतलब this is equal to this, तो डायरेक्टली फिफ्थ पॉइंट में लिख लो angle ADB is plus x, ADB plus x equals to angle AEC plus x from 3 and 4, from 3 and 4, simple है। तो plus x plus x cancel, angle ADB is equals to angle AEC। अब देखो ये एंगल इससे इक्वल मिल चुका। अब हम लोग क्या करने वाले हैं वो देख लो, थोड़ा मैं रब करता हूं, दूसरा मेथड बताऊंगा आपको ये इस ये बाद में, इसके जस्ट इसके बाद में। अब देखो क्या करने वाला हूं मैं यहां पे।
This is A, this is D and this is B. दूसरा, this is A, this is E and this is C, means this triangle and this triangle, okay, जो क्रॉस किया है। तो उसमें B D equal to E C दिया है, है ना, B D is equal to E C. उसके बाद में ये हमने प्रूव किया कि this angle is equal to this angle, A D B equals to, that is A D B equal to A E C, है ना। उसके बाद में ये भी दिया है कि A D is equals to A E, है ना, ये भी दिया है। सो एस ए एस टेस्ट से this two triangles are congruent. If triangles are congruent, corresponding parts are equal, means AB will be equal to AC. So if AB is equal to AC, दो sides equal, तो triangle is isosceles, है ना, बहुत सिंपल सा है। और देखो फिर मैं लिखता हूं इसको सिक्स्थ पॉइंट में। So in triangle ADB and triangle AEC, क्या क्या इक्वल है देखो, BD is equal to C, this is given. So BD is equal to C, BD is equal to C, this is what given. उसके बाद में ADB, angle ADB is equal to AEC, AEC, this is from fifth, from five, prove करके रखा हमने ये। उसके बाद में AD is equal to AE, AD is equal to AE, this is also given. If this happen, मतलब एक क्राइटेरिया है to prove two triangles as congruent triangles, ऐसा आया तो triangles congruent होता है। So that is therefore triangle ADB is congruent to triangle AEC by SAS test. As triangles congruent, corresponding parts are equal, and therefore this AB is equal to AC. AB is equals to AC by corresponding parts of congruent triangles. If two sides are equal, अगर AB equal to AC, therefore triangle ABC is isosceles triangle. Simple. एक तो ये मेथड था, है ना, और एक मेथड आपको बता दूं, और एक मेथड आपको बता दूं, देखो कैसे कैसे प्रूव होता है। तो मैं ये पूरा रब करता हूं मैं फिलहाल, और फिर आपको बताने की कोशिश करता हूं। पहले क्या दिया था, BD is equal to C दिया, BD is equal to C, उसमें DE ऐड कर दो, so BD plus DE is equal to CE plus BD plus DE is equal to CE plus DE। अब देखो BD plus BD plus DE is BE and B, uh, BD plus DE is BE। उसके बाद में it is equals to DE plus EC is DC, that is CD। Okay, ये मिल गया। अगर मैं देखूं ये दोनों साइड्स इक्वल है तो उसका अपोजिट एंगल्स भी इक्वल है। अब मैं ड्रॉ करता हूं दो ट्रायंगल्स, This is A B, this is E, A B E, and this is A D C, A D and C. अब देखो क्या क्या इक्वल मिला हमको। ये मिला कि B is equal to D, D C, है ना। उसके बाद में ये मिला कि this angle A E B, A E B means this angle, this is X, and A D C is also X, मतलब ये एंगल इससे इक्वल। उसके बाद में ये भी दिया है कि A D is equals to what E C, A E, so A is equals to what A D. अब दिख रहा है एस ए एस टेस्ट से this two triangles congruent triangles as congruent triangles, triangles are congruent, तो corresponding parts are equal, that's why A B is equal to A C, दो साइड से इक्वल, तो ट्रायंगल इज आइसोसेलेस। यस, तो चलो भैया सेशन तो हो गया समाप्त। तो, तो, तो भैया लास्ट वाले में हम बुला लें अपने दोस्त एंड होस्ट।
तो गाइज यहाँ पर सेशन समाप्त हो चुका है।
यस, तो एक लास्ट जोक ले लें।
अरे सर माफ करो, आगे <laughs> खत्म करते हैं।
<laughs> जोक से डर गए हैं लोग हमारे, हैं?
अ, सर के जोक बहुत ही ज्यादा कातिलाना है।
यस यस, तो भैया जरूर बताना कि कैसा लगा ये सेशन, कमेंट लिखना, लाइक करना, नए हो तो सब्सक्राइब करना,
यस, और सर के जोक कैसे लगे वो बताना, अगर आपको ये जोक अगले सेशन में नहीं चाहिए तो भी बताना, ठीक है?
और चाहिए तो भी बताना। <laughs>
<laughs> तो ठीक है सर, फिर और
यस, और वो बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि फर्दर अपडेट्स आपको मिलते रहें।
यस मिलते रहे।
शेयरिंग इज केयरिंग, तो शेयर करते रहना जितना हो सके।
यस
ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए गुड बाय।
एंड अलविदा। बताते रहिए।
हाँ वो भी, वो जरूरी है।
यस,
<clears throat>
अब क्या?
अभी जोक, जोक, हाँ तो स्टार्ट करने से पहले एक थोड़ा मूड बना लें, नहीं तो मैंने एक्चुअली पेपर पढ़ा था एक, तो उसमें ऐसा था, तो मैंने सोचा कि बच्चे लोग के साथ ये डिस्कस कर लूँ कि एक बच्चा रहता है, एक टीचर रहता है, बच्चे से पूछता है कि वन से टेन तक नंबर काउंट करके बताओ बच्चे से।
<laughs> जो करी तो अच्छा अच्छा, ओ सही है ना। अच्छा अच्छा
तो बच्चा बोलता है one two three four five seven eight nine ten.
अच्छा,
तो ये बोलते वक्त बच्चा सिक्स भूल जाता है। तो टीचर बोलती है सिक्स कहाँ गया?
हम्म,
तो वो बच्चा बोलता है कि मैंने आज सुबह, मैडम आज मैंने सुबह सुबह पढ़ा था पेपर में कि सिक्स, छः का एक्सीडेंट हो गया, हाँ छः जनों का एक्सीडेंट हो गया।
छह का एक्सीडेंट हो गया। अच्छा
तो वो बोलता है कि छः का एक्सीडेंट हो गया मीन्स
सर <laughs> ये कैसा मूड बना है?
ऐसा, रुक जा वापस से बोलेंगे ना,
वाह क्या ही मूड बना दिया।
सिक्स डाइड, इंग्लिश में ही बोलना पड़ेगा वो।
अच्छा
<clears throat> ये लास्ट वाला एक स्टेटमेंट बोल लेते हैं फिर
ठीक है, ये तो मैं तो मतलब ब्लूपर डालेंगे, ज्यादा बेटर रहेगा।
एक और। हट पीयूष ऐसे मत कर। <clears throat> हाँ तो एक एक बात ये आ गई मेरे को कि जब ये मैं कर रहा था तो इंग्लिश एक और देख रहा था, तो टीचर पूछती है बच्चे से कि what is noun,
Okay, what is noun? अगर आपको बताए तो कमेंट में बताओ। हाँ सर।
तो बोलता है कि बच्चा बोलता है क्या है देखने दे पहले, वापस भूल गया
<laughs> ये ज़्यादा फनी है।
पीयूष,
छोड़ो जोक ब्लूपर डालेंगे।
यार ऐसा मत कर, जोक डालना पड़ेगा थोड़ा, बच्चे लोग को भी तो मजा है मस्करी,
देखो राजीव सर के जोक्स सब गूगल प्रोवाइड करता है।
ज़्यादा देखना मत।
सब स्कैम है, देखो स्कैम 2020। क्या?
पहले बाहर से मैं मैं ख़त्म हो जाएगा तो तू बाहर से आएगा ना, आ जा।
अच्छा अच्छा ठीक है। हम्म,
तो ये क्वेश्चन कैसा लगा?
बेहतरीन था सर। तो सर मैं तो चाहता हूँ आप एक और जोक, इस बात पे एक और जोक हो जाए।
हाँ तो ज़बरदस्त जो एक मैं एक्चुअली ज़बरदस्त जोक मेरे को याद आ गया।
अच्छा याद आ गया, क्या बात है।
हाँ याद आ गया।
चलिए एकदम सर ऑन स्पॉट जोक कैसे याद करते हो समझ में नहीं आता।
सो <laughs>
<laughs> हाँ
सो बच्चा पूछता है सर व्हाट इज नाउन,
हाँ, what is noun?
sir अच्छा टीचर पूछता है, टीचर पूछता है बच्चे से व्हाट इज नाउन, तो बच्चा बोलता है सर अर्ज किया है,
Okay अच्छा टीचर पूछता है। ओके अच्छा तो मतलब बच्चा काफी शायराना।
शायराना अंदाज वाला है, तो बच्चा बोलता है सर अर्ज किया है,
अच्छा अच्छा। हम्म,
कुत्ता होता है अपने गली में भी शेर।
वाह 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 वाह।
यस, कुत्ता होता है अपनी गली में भी शेर।
शेर
Noun is a name of any place,
please please.
place something और थिंग क्या है,
ये हमसे ना हो पाई।
the name of any person place और थिंग ना, किंग।
तो कुछ तो शेर से होगा ना।
कुत्ता होता है अपने गली में किंग।
अच्छा किंग, ओके किंग होता है।
ओके, अभी ये वापस से एक बार ये बोल लेते हैं।
हाँ, ठीक है।
सर अर्ज किया है,
ओके
कुत्ता होता है अपने गली में किंग,
किंग होता है। ओके
कुत्ता होता है अपने गली में king. Noun is a name of any person, place और थिंग।
ओके सर मैं जा रहा हूँ।
<laughs>